संविधायी संस्थाएं हैं, स्टैट्यूटरी बॉडीज। राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के तहत स्थापित। कुल छह परिषदें हैं। ईस्टर्न पूर्वी, दूसरी है वेस्टर्न पश्चिमी, तीसरी है नॉर्दर्न उत्तरी, चौथी है सदर्न दक्षिणी, पांचवी है सेंट्रल मध्य और छठी है नॉर्थ ईस्टर्न या पूर्वोत्तर। तो जो ईस्टर्न है उसका हेडक्वार्टर है कोलकाता, जो वेस्टर्न है उसका हेडक्वार्टर है मुंबई, नॉर्दर्न का हेडक्वार्टर है दिल्ली, सदर्न का हेडक्वार्टर है चेन्नई, सेंट्रल का हेडक्वार्टर है इलाहाबाद या प्रयागराज और नॉर्थ ईस्टर्न का हेडक्वार्टर है शिलोंग, जिसकी स्थापना की गई थी 1971 में। तो आरंभ में पांच परिषद थी। इसकी जो इसकी स्थापना 1971 में गठित कह सकते हैं इसको। This is Kolkata, Mumbai, New Delhi, Chennai, Prayagraj और इधर हो गया शिलोंग। ये छह परिषदें हैं। अब इसमें लिखा जाएगा कि अंडमान तथा निकोबार एवं लक्षद्वीप किसी परिषद में शामिल नहीं है, लेकिन दक्षिणी परिषद की बैठक में विशेष रूप से आमंत्रित होते हैं। तो जो प्रशासक है वह विशेष रूप से आमंत्रित होता है आ, उस दक्षिणी परिषद की बैठक में। इतनी बातें संघ राज्य प्रशासनिक संबंधों के बारे में हम कर सकते हैं और उसी के हिसाब से यहाँ पर हम उसका अध्ययन करके यह देख सकते हैं कि संघ राज्य प्रशासनिक संबंधों में उद्देश्य यह है कि राज्यों के बीच किसी तरह का विवाद नहीं हो और समन्वयकारी माहौल बना रहे, चाहे वो आपस में बातचीत करके हो, अंतर्राज्यीय परिषद जैसी संस्थाओं या क्षेत्रीय परिषद जैसी संस्थाओं के जरिए, या अगर कहीं विवाद हो गया है, विशेष रूप से जल विवाद, तो संघ की भूमिका उसमें कैसे सुनिश्चित हो। इसी आधार पर प्रशासनिक संबंधों की व्याख्या संविधान में है। सबसे महत्वपूर्ण इन संबंधों में है कि हमने इसमें सहकारी संघवाद के एक सैद्धांतिक पक्ष को शामिल कर रखा है अनुच्छेद दो सौ अंठावन और दो सौ अंठावन ए के तहत।